आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, एक्स किरणों का जीवों पर क्या प्रभावपड़ता है? तो दोस्तों आइए देखते हैं एक्स किरणें एक्स किरणें किस प्रकार जीवों पर प्रभाव डालती है। तो दोस्तों एक्स किरणें जो होती हैं ये मुख्यतः एक्सरे पद्धति के समय पद्धति के समय ही किसी मानव के शरीर पर डाली जाती हैं। इन किरणों के द्वारा कोशिका द्रव्य के जो अणु होते हैं, कौन-कौन से अणु, जैसे कि प्रोटीन हुआ, लिपिड्स हुए या फिर हमारे पॉलीसेकेराइड जैसे कि ग्लूकोज, सुक्रोज आदि, इन सभी पर जब एक्स किरणें गिरती हैं तो ये अणु टूटने लगते हैं, टूटने लगते हैं तथा अपनी संरचना में परिवर्तन करने लगते हैं, जिसके कारण जो कोशिका की जैविक प्रक्रिया होती है वह रुक जाती है या बंद हो जाती है, जिसके कारण कोशिकाएं मृत होना प्रारंभ कर देती है। इसके कारण एक तो आनुवांशिक परिवर्तन होते हैं, आनुवांशिक परिवर्तन होते हैं, यानी कि यदि किसी मानव की एक पीढ़ी में एक्स किरणों द्वारा नुकसान हुआ है तो वह पीढ़ी दर पीढ़ी चला आता है। दूसरे होते हैं उत्परिवर्तन, जिसमें मनुष्य की एक ही पीढ़ी में यानी कि उसी पीढ़ी में परिवर्तन दिखाई देते हैं। इसके कारण कैंसर जैसी समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। तथा यदि इसकी मात्रा ज़्यादा हो या फिर ये ज़्यादा समय के लिए मनुष्य को प्रभावित करे तो मनुष्य तथा जीवों की मृत्यु तक हो सकती है। आशा करते हैं दोस्तों आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।